जैहिन दोस्तो, उत्राखन का टिहरी का लाल परवीन सिंग तिस बर्स ये हमारे देस के रच्छा करते हुए जम्मू कस्मीर में हुए बंबलाष्ट में हमारे देस के लिए बीरगत्री को प्राप्त हो गए पता दे की सहादत के सुचना घर पर पहुचते हैं पूरे घर पर मातम पसरा हुआ है पूरे परिवार परी जनो को रोरो कर हालत गंबीर है वाकिये में दोस्ते जब कोई फोजी हमारे देस के लिए सहीद होता है तो दिल नहीं आत्मा भी तलब तलब कर रोते हैं जम्मू कस्मीर से एक बेहत दुखत खवर सामने निकल कर आई गुरुवार को दर्चिन कस्मीर के सोपिया में एक बम की धमाके में उत्राफंड की एक जवान सहीद होगे जबकि दो और जवान गंबीरूप से घायल है मिल जनकारी के मुताविक टिहरी गडवाल के जनकारी काना बलोक के अंतरगद बंडोली गाउं की रहने वाले जवान। गुरुवार का सुब एक वाहन में एक आईडी बलास्ट होने से तीन सैन कर्मिये घायल हो गए थे उनमें से सभी का अस्पताल में भरती क्राय गया था जहां पर उत्राखंड का लाल परवीन सिंग तिस वर्षी एलाईज के दोरान दम तोड़ दिये हमारे देश के लिए सहा आदत की सुचना घर पर आते ही पूरे घर पर मातम पस्रा हुआ है जवान परवीन सिंग तिस वर्षी ये उत्राखंड के टिहरी जीले के पांडोली गाउं के निवासी था मात्रम तिस वर्ष के उम्रे में हमारे देश के रच्छा करते हुए बीरगति को प्राप्त हो लेकिन दुख की वात यह है कि गुरु वार को जम्मू कस्मीर के सोपिया में हुए आईडी बलास्ट में उन वहां पर वाहन में तीन जवान घायल हो गए थे और तीनों जवान को तुरंत अस्पताल ले जाया गया था जहां पर उत्राखंड का लाल परवीन सिंग इलाज क दुरान दम तोड़ दिये हमारे देश के लिए बीरगती को प्राप्त हो गए वाकिये में दोस्त जब कोई फाउजी हमारे देश के लिए सहीध होता है तो दिल नहीं आत्मा भी तरप तरप करोते हैं सहीध जवान परवीन सिंग का अंतिम यात्रा के साथ पूरराज किये स